अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। देखिए, बहुत ही बेसिक सी dinner recipes आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ, लेकिन मैं उनको बनाऊँगी एकदम नए तरीके से, जिससे आपको मिलेंगे dinner के एकदम बेहतरीन नए आइडियाज़। 250 ग्राम मैंने यहाँ पर ले लिया है दही। दही हल्का सा खट्टा वाला है। उसके साथ ही डाल देंगे हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है लाल मिर्ची और नमक, और हाफ़ टी स्पून हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, और उसके साथ ही डाल देंगे 100 ग्राम बेसन। 250 ग्राम दही है और 100 ग्राम डालना है बेसन। अब सारी ही चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर हम एक लम लम्स फ्री बैटर को यहाँ पर तैयार कर लेंगे। तो बैटर अच्छे से बन चुका है तो एक लीटर से थोड़ा ज़्यादा पानी हम इसमें ऐड कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और एक साइड रख देंगे। आपको लग रहा है कि हम शायद कढ़ी बना रहे हैं, ऐसा नहीं है। आप recipe को एंड तक देखिए। अब मैंने ले लिया यहाँ पर एक पैन पैन में डालना है हमें बिल्कुल दो टीस्पून के बराबर तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो डाल देंगे क्वार्टर टी स्पून राई, क्वार्टर टी स्पून जीरा, दो चुटकी डालना है हींग और उसके साथ ही डाल देंगे कुछ करी पत्ते और उसके साथ ही डाल देंगे बिल्कुल आठ से दस दाने दाना मेथी के। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से पका लेंगे ताकि जो भी हमने इसमें तड़का डाला है उसका फ्लेवर तेल में अच्छे से आ जाए। और एंड में हम डाल देंगे एक से दो लाल मिर्ची तोड़कर और एक से दो हरी मिर्ची तोड़कर और उसके साथ ही एक बड़ा सा प्याज लिया है जिसको मैंने चंक्स में काट लिया है, उसको भी डालकर एक से दो मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पर पका लेंगे। जो बैटर हमने बनाकर रखा था उसको एक बार अच्छे से और मिक्स करेंगे और इस बैटर को हमें इस पैन में डाल देना है। एक बात का आप ख्याल रखें कि प्याज को हमें बिल्कुल भी लाल पीला नहीं करना है, सिर्फ आप प्याज को हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए पकाएं और उसके बाद इस बैटर को डाल दें और जैसे ही आप बैटर डालें तो बराबर इस बैटर को चलाती रहें। और जैसे ही आप देखें कि उबाला आना शुरू हो चुका है तो गैस की फ्लेम आप स्लो कर दें। तो इस डिलीशियस सी dinner recipe को हमें पकाना है स्लो फ्लेम पर सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए। इस तरह से चम्मच डालकर अगर आप बनाएंगी तो ये बाहर उफन कर नहीं आएगी। और इस तरह फ्रेंड्स फ्राई हो रही है हमारी हरी मिर्ची, जिसकी recipe मैंने आपको लास्ट वीडियो में दी थी, क्योंकि ये सिर्फ दो मिनट में बनती है और खाने का टेस्ट काफ़ी बढ़ा देती है। पंद्रह मिनट हो चुके हैं इस recipe को पकते हुए, क्योंकि ये थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है तो गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे। देखिए इस तरफ मैंने लिए हैं बूंदी, तो ये मार्केट वाले बूंदी के दस दस रुपये वाले पैकेट है, जिनसे कि एक बाउल अच्छे से भर गया है।
तो अब हमें क्या करना है कि इस बूंदी को भी इस घोल में हमें डाल देना है। देखिए, हम जब कढ़ी बनाते हैं तो कम से कम हमें एक घंटा लगता है, लेकिन ये बूंदी वाली इंस्टेंट कढ़ी सिर्फ पंद्रह मिनट में आप बनाकर रेडी कर सकते हैं और ये इतनी मज़ेदार बनके तैयार होती है कि मैं आपसे एक्सप्लेन नहीं कर सकती। तो मैंने इसलिए थोड़ी सी पतली ये कढ़ी उतारी है ताकि जब हम बूंदी डालेंगे तो ये अच्छे से पानी सोख लेगी और हमारी जो कढ़ी है वो थोड़ी थिक हो जाएगी। तो सिर्फ आप इसे पंद्रह मिनट ही पकाइए। और यहाँ पर मैंने ले लिया है थोड़ा सा तेल। तो तेल जो है वो मस्टर्ड ऑयल है, इसके साथ ही डाल देंगे दाना मेथी, ज़ीरा, राई और थोड़ी सी सौंफ डालिए आप इसमें क्वार्टर टी स्पून के बराबर। क्वार्टर टी स्पून के बराबर डालना है हमें खड़ा धनिया और उसके साथ ही हम डाल देंगे इसमें दो से तीन चुटकी हींग और दो सूखी लाल मिर्ची डालना है और सारे ही तड़के को हम अच्छे से पका लेंगे ताकि जो भी हमने सामान डाला है उसका फ्लेवर तेल में आ जाए। और आप इसमें जो खड़ा धनिया है और सौंफ इसको डालना बिल्कुल भी नहीं भूलें। करी पत्ता हो तो उसको ज़रूर डालें, इससे बहुत मस्त फ्लेवर आएगा हमारी बूंदी की कढ़ी में। तो बस तड़का बनके तैयार है और तड़के को हम ऊपर से बूंदी की कढ़ी पर डाल देंगे। सिर्फ पंद्रह मिनट मैंने इस कढ़ी को पकाया है और इस कढ़ी का जो टेस्ट है वो इतना बेहतरीन निकल कर आता है कि आप घंटों भी अपनी जो आप हमेशा कढ़ी बनाती हैं, कढ़ी पकौड़ा वो पकाएंगे ना तो इसके आगे फीकी पड़ जाएगी। तो बस अच्छे से मिक्स करेंगे और इस बूंदी की कढ़ी को हम सर्व करेंगे गर्मा गर्म स्टीम राइस के साथ। तो एक बार इस recipe को आप ज़रूर ट्राई करिए, रोटी से खाइए या फिर चावल से खाइए। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है कि आप घंटों पकाई हुई अपनी कढ़ी पकौड़ा वाली कढ़ी को भूल जाएंगे। तो है ना एक मस्त dinner का आइडिया। अब आपको घंटों ये नहीं सोचना है कि कढ़ी खाने का मन चाह रहा है, अरे यार कढ़ी जो है वो एक घंटे में बन के तैयार होगी। आप फटाफट से बनाइए बूंदी की कढ़ी और चावल के साथ इंजॉय करिए। और हाँ, ये हरी मिर्ची को फ्राई करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। Recipe कैसी लगी बताना नहीं भूलें। तो चलिए फटाफट से चलते हैं नेक्स्ट recipe पे, जिसको देखकर आपको आ जाएगा मुँह में पानी। और अगर हाँ आपको recipes पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। देखिए मेरे पास है यहाँ पर 400 ग्राम करेले। करेले बहुत ही छोटे-छोटे हैं। तो इस recipe को बनाने के लिए आपको चाहिए करेले। और एक बार और बता दूं आपको कि अगर आप सोचती हैं कि करे, करेले जो हैं वो कड़वे होते हैं तो ऐसा नहीं है। बहुत ही मस्त और मज़ेदार ये करेले बन के तैयार होंगे। तो चलिए फटाफट से लेना है छोटे-छोटे करेले, इनको हम धो लेंगे और उसके बाद जो करेले हैं उसके आगे पीछे इस तरह से एक्स्ट्रा पार्ट को हम काट देंगे। अब आपको करना क्या है कि करेलों को हमें यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं छीलना है और बस धोकर आप इस तरह से छोटे-छोटे से करेले के रिंग्स काट लें। और हाँ, करेले के जो बीजे हैं वो भी नहीं निकालना है हमें। तो बस इस तरह से सिंपली आप छोटे-छोटे से करेले के रिंग्स बना लीजिए, जो कि बनाकर यहाँ का मैंने ऑलरेडी रख दिए हैं।
और अब हमें क्या करना है, इसमें हमें लगाना है नमक। तो कम से कम एक से डेढ़ टीस्पून भर के नमक आप इन करेलों में अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अच्छा, आपको अगर लगता है कि करेले बनाने के लिए बहुत ज़्यादा तेल मसाला लगेगा तो ऐसा नहीं है। अब हम देखिए कितने कम तेल में कितने बेहतरीन करेले आपके लिए बनाने वाले हैं। तो इस करेले को नमक लगाकर हम दो घंटे के लिए रख देंगे और जब इस दो घंटे के बाद इस तरह से जो पानी वानी छूट जाएगा, करेले का जो कड़वापन है वो निकल जाएगा, तो करेलों को आप धोकर अलग रख दें किसी चलनी में। अब हमने यहाँ पर लिया है तेल। तो जो तेल है वो बहुत ही कम है, इसको गर्म होने देते हैं। खलबट्टा लेंगे, इसमें डाल देंगे हाफ़ टी स्पून सौंफ, हाफ़ टी स्पून डालना है जीरा, हाफ़ टी स्पून डाल देंगे राई और हाफ़ टी स्पून ही हमें लेना है खड़ा धनिया। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से खलबट्टे में डालकर क्रश कर लेंगे। तेल गर्म हो जाएगा तो सारी चीज़ों को तेल में डाल देंगे। सिर्फ 30 सेकंड के लिए तेल में सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। जब ये तड़का अच्छे से भुन जाएगा तो उसमें हम डाल देंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज। यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा प्याज नहीं चाहिए। देखिए प्याज अगर बड़ी है तो एक डाल दीजिए, वरना दो मीडियम साइज़ की प्याज को आप थोड़ा स्लाइस में मोटा मोटा काट कर डाल दीजिए, बहुत बारीक प्याज नहीं डालना है। और यहाँ पर प्याज को हमें सिर्फ एक मिनट के लिए पका लेना है और एक मिनट के बाद हमें यहाँ पर डाल देना है करेले। तो करेलों को धोकर आप छलनी में रखें ताकि उनका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। और इसके साथ ही बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक करेलों में ऑलरेडी है इसलिए आप नमक ज़्यादा नहीं डालें, थोड़ी सी डालना है हमें हल्दी। इतनी गर्मी हो रही है ना जब मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ कि मेरा, मेरी जो आवाज़ है वो भी मैं सही से रिकॉर्ड नहीं कर पा रही, पंखा बंद है। तो क्या करना है हमें कि अच्छे से मीडियम फ्लेम पर हम प्याज और करेलों को तब तक पका लेंगे। थोड़ा थोड़ा आप इस तरह से कवर करके भी पकाइए ताकि जो करेले हैं वो सॉफ्ट हो जाए। तो हमें तब तक पकाना है जब तक कि प्याज अच्छे से गोल्डन नहीं हो जाते। तो जब प्याज आपको दिखे कि अच्छे से गोल्डन हो चुकी है तो उसी स्टेज पर हम यहाँ पर डाल देंगे दो टीस्पून बेसन। अब बेसन डालने के बाद मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए हम करेले को अच्छे से इस तरह से बराबर चलाते हुए पका लेंगे। और जब दो मिनट के बाद इसमें हमें डालना है हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे लाल मिर्ची का पाउडर, हाफ़ टी स्पून डालना है हमें पिसा हुआ आमचूर का पाउडर और क्वार्टर टी स्पून डाल देंगे गरम मसाला। अब सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। सिर्फ हमें एक मिनट के लिए और पकाना है ताकि जो मसाले डालें उनका कच्चापन दूर हो जाए। देखिए अब मैंने लिया है यहाँ पर गुड़, तो आपको दो टीस्पून के बराबर यहाँ पर करेलों में गुड़ को डाल देना है। इतनी मज़ेदार ये करेले की recipe है कि जब आप इसको बनाएंगी तो इंशाअल्लाह आप उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे और आप भूल जाएंगी कि करेले कड़वे होते हैं।
देखिए, अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो इसकी जगह आप आधा चम्मच शक्कर को भी डाल सकती हैं। बस गुड़ डालने के बाद एक मिनट और पकाएं तो करेले हमारे बनकर एकदम रेडी हैं। इस तरफ मैंने लिया एक बाउल, बाउल में हमें डालना है आधा कप अरहर की दाल और उसके साथ ही डाल देंगे आधे कप से भी कम मूंग की दाल। 10 मिनट के लिए दोनों दालों को पानी डालकर सोख होने के लिए रख देंगे। तो बस दालों को इस तरह से मिक्स कर देंगे, 10 मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे। तो हस्बैंड हमारे जो है वो ऑफिस से आ चुके थे, तो उनको मैंने बनाई है चाय। तो चलिए, जब तक दाल जो है फूल रही है तो हम चाय पी लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे हस्बैंड के और मेरे बहुत ही फेवरेट हैं ये रस्क सूजी वाले, तो हम अक्सर चाय के साथ इनको ज़रूर इंजॉय करते हैं। तो चलिए थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं और चाय पी लेते हैं। देखिए गाइस, काम कितना भी बड़ा क्यों ना हो, कितना भी मेहनत का क्यों ना हो, थोड़े से आप छोटे-छोटे ब्रेक लें और उन ब्रेक्स में आप थोड़ा सा इंजॉय करें तो काम जो है कितना भी बड़ा हो पता नहीं चलता। तो दाल 10 मिनट के लिए फूल चुकी थी, दाल को मैंने अच्छे से धो लिया है और कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हमें डाल देना है दो काट कर मीडियम साइज़ के टमाटर और पानी यहाँ पर डाल देंगे दाल से सिर्फ एक उंगल ऊंचा। नमक डालना है हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग, हल्दी डाल देंगे क्वार्टर टीस्पून। अच्छे से मिक्स करेंगे और कुकर को बंद करके 2 से 3 सीटी हाई फ्लेम पर लगा लेंगे और 10 मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हम दाल को पका लेंगे। तो चलिए, हमारी जो दाल है यहाँ पर रेडी होने वाली है। देखिए, मैं यहाँ आपको दाल की recipe नहीं दिखा रही हूँ, मुझे मालूम है आपको दाल पकाना आती है, लेकिन इस तरह से एक बार आप दाल को ज़रूर बना के देखिए। दाल इतनी टेस्टी बन के तैयार होती है कि आप दोबारा फिर इस recipe को बनाएंगी। अरहर की दाल में अगर आप थोड़ी सी मूंग की दाल मिला देती हैं तो दाल का जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है दाल में, क्योंकि दाल जो है थोड़ी सी गाढ़ी हो रही थी। तो बस दाल को हम 1 से 2 मिनट के लिए और पका लेंगे और इसके साथ ही यहाँ पर 2 से 3 हरी मिर्ची मैंने ऊपर से काट कर डाल दी हैं। देखिए, मैं यहाँ पर आज आपके साथ dinner ideas को शेयर कर रही हूँ, इसलिए recipe को पूरा एंड तक देखिए। आखिर dinner ideas में मैंने आज आपके लिए क्या बनाया है। तो यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल जो है वो काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। अगर आप चाहें तो इसकी जगह घी ले सकती हैं। मस्टर्ड ऑयल में मैंने डाल दिया है लहसुन, जीरा, हींग और लाल खड़ी मिर्ची और थोड़े से करी पत्ता। तो इनको हम अच्छे से क्रैकल होने तक पका लेंगे और जब तड़का हमारा अच्छे से बन जाएगा तो इसको हम डाल देंगे दाल में। तो यहाँ पर हमारी बहुत ही ज़बरदस्त जो दाल है वो एकदम रेडी हो चुकी है। तो इस तरह से आप दाल ज़रूर बनाइए, मस्त बन के तैयार होती है। ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया। तो चलिए देखिए, आज dinner ideas में मैंने आपके साथ क्या शेयर किया है। तो यहाँ पर मैंने ले लिए थोड़ी सी सैलेड और यहाँ पर है स्टीम्ड राइस और इस स्टीम राइस के साथ मैंने बनाई है दाल तड़का। तो एक बार इस कॉम्बिनेशन को आप ज़रूर ट्राई करिए। साथ ही हम रख देंगे सूखे करेले। अब आप इसके साथ एक चीज़ और रखिए, वो है दो घी की रोटी और साथ ही रखिए ये फ्राई हरी मिर्ची। तो देखिए मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ dinner ideas. तो कैसे लगा ये आइडिया मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। इस कॉम्बिनेशन को आप ज़रूर ट्राई करिए क्योंकि ये इतना मस्त और मज़ेदार dinner बनके तैयार होता है कि उंगलियां चाट चाट कर आपकी पूरी फैमिली खा जाएगी। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट dinner आइडिया की तरफ। जो ये recipe है वो मेरे हस्बैंड बना रहे हैं क्योंकि ये उनकी बहुत ही बेस्ट recipe है और जो सब्ज़ी आज बन रही है वो कोई खाना नहीं चाहता, लेकिन मैं खाती हूँ क्योंकि मेरे हस्बैंड बहुत अच्छी बनाते हैं। तो मैंने ले लिया दो टेबल स्पून ऑयल। ऑयल गर्म हो जाएगा तो डाल देंगे क्वार्टर टी स्पून जीरा, हींग और उसके साथ ही डालना है छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का। जब ये सारी चीज़ें क्रैकल हो जाएंगी तो एक बड़ा सा प्याज लेंगे। प्याज जो है वो स्लाइस में काटना है, उसको डाल देंगे और इसके साथ ही डाल देंगे दो से तीन हरी मिर्ची जिसको बीच से मैंने काट लिया है। तो ये recipe जो है वो मेरे हस्बैंड बना रहे हैं, तो एक बार ज़रूर ट्राई करिए क्योंकि ये जो सब्ज़ी है वो कोई नहीं खाना पसंद करता है, लेकिन मेरे हस्बैंड बहुत मस्त बनाते हैं जो मुझे बहुत पसंद आती है। तो ये recipe मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए प्याज को दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लिया था, उसके बाद डाल देंगे half teaspoon ginger and garlic का पेस्ट। तो फ्रेंड्स देखिए ये है वो सब्ज़ी जिसे कोई भी खाना नहीं चाहता। जी हाँ, ये है कुंदरू। कुंदरू धोकर मैंने आसपास से थोड़े थोड़े काट लिया और बीच से दो दो टुकड़े कर लिए हैं और कुंदरू को अब हम प्याज में डाल देंगे, जो कि हमने अदरक लहसुन जो है एक मिनट के लिए अच्छे से तल लिया था। तो कुंदरू और प्याज को आपस में मिक्स करके हम हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। देखिए एक बार मेरे कहने से कुंदरू की सब्ज़ी को आप ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबको ज़रूर पसंद आएगी। फ्रेंड्स कुंदरू जो है वो 300 ग्राम थे और इसके साथ ही मैं इस सब्ज़ी में डाल रही हूँ एक बड़ा सा आलू, तो जिसको मैंने चौकर चौकर काट लिया, अच्छे से धो लिया है। और यहाँ पर हमारे जो कुंदरू और प्याज थी वो काफ़ी अच्छे से एक से दो मिनट के लिए फ्राई हो चुकी थी। तो साथ ही हमने डाल दिए हैं आलू। आलूओं को भी हम एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो आलू और कुंदरू जब अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो हम यहाँ पर डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ी सी हमें डालना है हल्दी। और यहाँ पर पिसी हुई मिर्ची मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल रही हूँ, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक टीस्पून हम यहाँ पर डाल देंगे पिसा हुआ धनिया पाउडर।
और जब आप इस सब्ज़ी में सूखे मसाले डालें तो गैस की जो फ्लेम है बिल्कुल स्लो पर रखें, नहीं तो हमारे जो मसाले हैं वो जल जाएंगे और हमारी सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे दो टमाटर जिसको हमने रफली काट लिया है। इन कुंदरुओं के साथ एक मेरी बहुत ही फ़नी सी याद जुड़ी है। जब मेरी शादी होकर आई और मेरे हस्बैंड कुंदरू लाए तो मेरा भेजा ख़राब हो गया। अब मैंने ना कभी कुंदरू नहीं खाए थे, लेकिन जैसे ही मेरे हस्बैंड ने ये सब्ज़ी बनाकर मुझे खिलाई, बस तभी से मैं जब भी मुझे कुंदरू खाना होता है मैं अपने हस्बैंड से कहती हूँ कुंदरू की सब्ज़ी आप ही बनाइए। तो एक बार आप भी ज़रूर इसी तरीके से इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करिए। तो बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और कम से कम 10 मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम में हम इस सब्ज़ी को पकने देंगे। टमाटर के पानी से ही आलू जो है वो अच्छे से गल जाएंगे और बीच-बीच में अगर आप चाहें तो चलाकर देख लें। और 10 मिनट के बाद ये देखिए हमारी जो सब्ज़ी है बस कुक होने वाली है। जैसे ही आपको लगे कि आलू अच्छे से गल चुके हैं तो समझ लीजिए आपकी सब्ज़ी बनकर एकदम रेडी है। इसमें जो कुंदरू हैं सिर्फ आपको बीच से दो पीस करना है, क्योंकि कुंदरू में जो क्रंच है वो रहना चाहिए। तो बस आलू गल चुके हैं और तेल भी छोड़ दिया इस सब्ज़ी ने, तो ऊपर से हम डाल देंगे क्वार्टर टीस्पून गरम मसाला। तो यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी कुंदरू और आलू की सूखी सब्ज़ी बनकर एकदम रेडी है। तो इस सब्ज़ी को एक बार मेरे कहने से आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। और फ्रेंड्स मुझे लाजमी बताइए कि आपको ये dinner ideas पसंद आए या नहीं। बहुत ही सिंपल recipe मैंने आपके साथ शेयर की है जिनको मैंने बनाया है बहुत ही अलग तरीके से। तो ये dinner ideas आपको अगर अच्छे लगे हों तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय।